स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार स्तोगी आज हम आपके सामने टॉपिक लेकर आए हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात निवार। और इस वीडियो को आप लोग पूरा देखें और हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें आप लोग। तो इसमें शुरुआत करने आ रहे हैं आपके सामने हम उष्णकटिबंधीय चक्रवात निवार। देखिए आपके सामने लिखा है चक्रवात क्या है। सबसे पहली बात आपको ये पता होनी चाहिए कि आखिरकार चक्रवात क्या होते हैं। इसके बाद हम इसी वीडियो में डिस्कशन करेंगे निवार चक्रवात का। तो सबसे पहले आपके सामने पहला पॉइंट है कि चक्रवात क्या है, और इसमें लिखा है चक्रवात निम्न दाब के केंद्र होते हैं जिसमें पवनें उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती हैं, अथवा केंद्र में निम्न दाब होता है और बाहर उच्च दाब होता है, इसलिए पवनें बाहर से केंद्र की ओर चलती हैं। इसका मतलब ये है कि चक्रवात के केंद्र में लो प्रेशर होता है और बाहर की ओर हाई प्रेशर होता है। और प्रकृति का नियम है कि पवनें जो चलती हैं वह हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती हैं। तो इसका मतलब क्या है, चक्रवात में बाहर से अंदर की ओर पवनें चलती हैं। तो ये आपको क्लियर हो चुका है कि चक्रवात निम्न दाब के केंद्र होते हैं जिसमें पवनें उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती हैं, अथवा केंद्र में निम्न दाब होता है और बाहर उच्च दाब होता है, इसलिए पवनें बाहर से अंदर की ओर चलती हैं। और इसके बाद आपके सामने लिखा है चक्रवात के प्रकार। चक्रवात सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक चक्रवात है उष्णकटिबंधीय चक्रवात, इसे हम इंग्लिश में ट्रॉपिकल साइक्लोन के नाम से जानते हैं। और नंबर दो है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, इसे इंग्लिश में टेम्परेट साइक्लोन के नाम से जानते हैं। और ये जो आपका चक्रवात आया है निवार नाम का, यह एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। तो ये सही पॉइंट आप ध्यान रखें क्योंकि प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें। तो ये ध्यान रखने आपको कि चक्रवात निम्न दाब के केंद्र होते हैं जिसमें पवनें उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती हैं और चक्रवात के केंद्र में लो प्रेशर होता है और बाहर की ओर हाई प्रेशर, इसलिए पवनें हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती हैं। और चक्रवात दो प्रकार के होते हैं।
नंबर एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात और नंबर दो शीतोष्णकटिबंधीय चक्रवात। इसके बाद हम देखते हैं इसमें आगे महत्वपूर्ण पॉइंट। देखिए आपके सामने लिखा है निवार चक्रवात। ये चक्रवात अभी हाल ही में आया है बंगाली खाड़ी में। तो इसमें पहला पॉइंट आपके सामने, चक्रवाती तूफान निवार का नाम ईरान ने दिया है। ये क्वेश्चन आपका बहुत ही ज़्यादा मोस्ट है कि आखिरकार निवार चक्रवात नाम किस देश ने रखा है। तो इसका आंसर है आपका ईरान। और इसके बाद पॉइंट है निवार का अर्थ क्या होता है। इसका अर्थ है आपका रोकथाम करना, यानी कि इसका निवार का मीनिंग क्या है, रोकथाम करना। और इसके बाद पॉइंट है हवा की गति, यानी कि निवार चक्रवात में हवा की गति कितनी थी, 120 से 123 किलोमीटर प्रति घंटा। और इसमें इसकी अधिकतम स्पीड बता रखी है 145 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड रही है। तो ये पॉइंट आप सभी ध्यान रखें, काफ़ी महत्वपूर्ण है प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से। और इसमें सबसे ज़्यादा मोस्ट पॉइंट है आपका निवार चक्रवात का नाम किस देश ने दिया है, ईरान ने। और इसके बाद पॉइंट है आपका यह चक्रवात तमिलनाडु और पुडुचेरी के पास टकराया है। ये आपको ध्यान रखना है, तमिलनाडु राज्य है भारत का और पुडुचेरी एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो ये ध्यान रखें आप, जितने पॉइंट है आपके सभी प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, चाहे आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो। तो ये सही पॉइंट आपको ध्यान रखनी है कि चक्रवाती तूफान निवार का नाम ईरान ने दिया है और इसका मीनिंग होता है रोकथाम करना। और इसकी हवा की गति थी 120 से 123 किलोमीटर प्रति घंटा और इसमें अधिकतम गति बता रखी है 145 किलोमीटर प्रति घंटा। और यह चक्रवात आपका तमिलनाडु और पुडुचेरी के पास में टकराया है, क्योंकि यहाँ से आपको एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा प्रतियोगी परीक्षा में, जो भी आप तैयारी कर रहे हैं, PCS, SSC, railway, NTPC, group D या लेखपाल भर्ती या दिल्ली पुलिस, सभी के लिए ये पॉइंट आपके महत्वपूर्ण हैं। इसके बाद हम देखते हैं आगे महत्वपूर्ण पॉइंट। आपके सामने लिखा है निवार एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। जैसा कि हमने आपको अभी इसी वीडियो में स्टार्टिंग में बताया था कि निवार एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है।
उष्णकटिबंधीय चक्रवात का मतलब होता है जो चक्रवात कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में आते हैं, उन्हें कहते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात। और इसके बाद पॉइंट है नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स यानी कि एनडीआरएफ के डीजी एस एन प्रधान ने बताया है कि तमिलनाडु, पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश में कोस्ट गार्ड की 12 टीमें तैनात की गईं। यानी कि इन तीन जगह आपका जो चक्रवात आया है, तमिलनाडु, पुडुचेरी और आंध्र प्रदेश, इन तीन जगह को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। तो ये आप ध्यान रखें कि नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स के डीजी एस एन प्रधान ने बताया है कि तमिलनाडु, पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश में कोस्ट गार्ड की 12 टीमें तैनात की गई थीं। और इसके बाद पॉइंट है तमिलनाडु और पुडुचेरी में रिलीफ सेंटर बनाए गए हैं। यहाँ मास्क, सैनिटाइजर की व्यवस्था भी की गई है, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कोरोना काल चल रहा है, इसलिए जितने भी लोगों को यहाँ से बचाया गया है उनकी रहने की, खाने की व्यवस्था की गई है ताकि उनको कोई भी दिक्कत ना हो, क्योंकि कोरोना काल में आप जानते ही हैं काफ़ी व्यवस्था करनी पड़ती है, इसलिए तमिलनाडु और पुडुचेरी में रिलीफ सेंटर बनाए गए हैं। यहाँ पर मास्क, सैनिटाइजर की व्यवस्था भी की गई है सरकार की ओर से। और ये चक्रवात आपका बंगाली खाड़ी में आया है और ये तीन जगह आपकी सबसे ज़्यादा प्रभावित हुई हैं। इसमें दो राज्य हैं, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, और इसमें एक आपका पुडुचेरी जो कि भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है, ये प्रभावित हुआ है। तो ये सही पॉइंट आप ध्यान रखें, यानी कि निवार एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। और एनडीआरएफ की फुल फॉर्म आप ध्यान रखें क्योंकि कई बार पेपर में आई हुई है, यानी कि नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स इसका नाम है। और इसके जो वर्तमान में हेड हैं इनका नाम है डीजी एस एन प्रधान। ये आप ध्यान रखें क्योंकि इस समय निवार नाम का चक्रवात आया है, ये हाल फिलहाल में आपका क्वेश्चन पूछे आ सकता है, यानी कि एनडीआरएफ के इस समय इंचार्ज कौन है, इस टाइप से क्वेश्चन आ सकता है आपका। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे। देखिए आपके सामने लिखा है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री, इसमें आपके सामने लिखा है इनका नाम ई पलानी स्वामी। इनका नाम क्या है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का? ई पलानी स्वामी इनका नाम है। और इसके बाद लिखा है पुडुचेरी के मुख्यमंत्री, इनका नाम है बी नारायण स्वामी, यानी कि नारायण स्वामी इनका नाम है पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का।
और इसके बाद पॉइंट है तमिलनाडु के पुडुचेरी में दो सौ सैंतीस मिलीमीटर वर्षा। और इसके बाद लिखा है कोमा कुदुलोर शहर में दो सौ सैंतीस मिलीमीटर वर्षा हुई है। यानी कि ये शहर है आपके छोटे छोटे से, यहाँ पर जो है वर्षा की मात्रा आपके सामने लिखी है। और इसके बाद पॉइंट है तमिलनाडु के आपदा प्रबंधन मंत्री, यानी कि इनका नाम क्या है, आर वी अजय कुमार। ये आप ध्यान रखें, अजय कुमार इनका नाम है। और अजय कुमार ने राज्य में एक दशमलव पैंतालीस लाख लोगों को एक हज़ार पाँच सौ सोलह राहत शिविर स्थानांतरित किए हैं। ये आप ध्यान रखें। तो इन सही पॉइंटों को एक बार रिपीट कर लेते हैं। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम क्या है, ई पलानीस्वामी। और दूसरा पॉइंट आपके सामने, पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का नाम है बी नारायण स्वामी, इनका नाम है। और इसके बाद पॉइंट है तमिलनाडु के पुडुचेरी में दो सौ सैंतीस मिलीमीटर वर्षा, कॉमा कुद्दलोर शहर में दो सौ सैंतीस मिलीमीटर वर्षा हुई है। और इसके बाद पॉइंट है तमिलनाडु के आपदा प्रबंधन मंत्री और वी अजय कुमार ने राज्य में एक दशमलव पैंतालीस लाख लोगों को एक हज़ार पाँच सौ सोलह राहत शिविर में स्थानांतरित किया है। यानी कि एक हज़ार पाँच सौ सोलह राहत शिविर लगाए गए थे, क्योंकि समुद्र तटीय एरिया को खाली करा दिया गया था, इसलिए राहत शिविर बनाए गए थे। इसलिए भारत सरकार ने काफ़ी भरसक प्रयास किया है और राज्य सरकारों ने भी काफ़ी सपोर्ट किया है, जिससे काफ़ी लोगों की जान बच चुकी है। बहुत कम क्षति हुई है यहाँ पर लोगों को। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखें, क्योंकि ये सही पॉइंट आपके कंपटीशन के हिसाब से महत्वपूर्ण है। कोई पॉइंट आपका इस इन, इन टॉपिकों में से पूछे आ सकता है, क्योंकि कोई भी आपके इनमें से पॉइंट आपके कथन में बन के आ सकते हैं क्वेश्चन आपके सामने। इसलिए आप लोग इन सभी पॉइंटों को अच्छे तरीके से तैयारी करें। तो ये ध्यान रखें आप कि ये जो आपका चक्रवात आया था निवार नाम का, यह बंगाली खाड़ी में आया है और यह तमिलनाडु के पास में एक पुडुचेरी लगता है, उसी के पास में ये टकरा गया था और उसके बाद ये चक्रवात आंध्र प्रदेश की तरफ को चला गया था, जिससे वहाँ पर जो है काफ़ी एरिया जो है प्रभावित हुआ है। काफ़ी सड़कों पर जो है पेड़ गिर चुके हैं, जिससे एनडीआरएफ की टीम ने काफ़ी बचाव कार्य किया है। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे महत्वपूर्ण पॉइंट कौन-कौन से हैं।
देखिए आपके सामने लिखा है, निवार चक्रवात से काफ़ी तेज हवा चली और मूसलाधार वर्षा से काफ़ी जगह बाढ़ का सामना करना पड़ा है। यानी कि जो आपका अभी हाल ही में निवार चक्रवात आया है, इससे काफ़ी तेज़ी से हवा चली थी इसमें और मूसलाधार वर्षा से काफ़ी जगह बाढ़ का सामना करना पड़ा है। इसके बाद पॉइंट है, निवार चक्रवात से उखड़ गए, यानी कि पेड़ जो है उखड़ गए और बिजली आपूर्ति और इंटरनेट सेवा बाधित हो गई और जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखें, निवार चक्रवात से पेड़ उखड़ गए, बिजली आपूर्ति और इंटरनेट सेवा बाधित हो गई और जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया था। काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ा था, लेकिन पूर्व सूचना मिलने से, चक्रवात के संबंध में जानकारी मिलने से इसलिए यहाँ पर एनडीआरएफ की टीमें पहुँचा दी गई थीं और यहाँ पर पूरा इलाका खाली करा दिया गया था, जिससे ज़्यादा क्षति ना हो, जिससे जनधन की हानि ना हो सके। और इसके बाद पॉइंट है आपके सामने, इस प्रकार का चक्रवात 2015 में आया था, यानी कि जितना नुकसान यहाँ पर हुआ है, क्षति हुई है, इस प्रकार की क्षति जो हुई थी वह 2015 में यहाँ पर चक्रवात आया था और यह पाँच साल बाद 2020 में पुनः इस प्रकार का चक्रवात आया है। तो इन सभी पॉइंटों को एक बार रिपीट कर लेते हैं। निवार चक्रवात से काफ़ी तेज हवा चली और मूसलाधार वर्षा से काफ़ी जगह बाढ़ का सामना करना पड़ा है और काफ़ी जगह तो समुद्र का पानी अंदर की ओर प्रवेश कर गया था इस चक्रवात की वजह से। और इसके बाद पॉइंट है, निवार चक्रवात से पेड़ उखड़ गए, बिजली आपूर्ति और इंटरनेट सेवा बाधित हो गई और जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। इसके बाद पॉइंट है, इस प्रकार का चक्रवात 2015 में आया था, जो कि आपका अब जो आया है चक्रवात ये 2020 नवंबर 2020 में, यानी कि निवार नाम का चक्रवात आया है। यह एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है और जिससे काफ़ी क्षति हुई है समुद्र तटीय एरिया में, क्योंकि काफ़ी बिजली के खंभे गिर चुके हैं और काफ़ी पेड़ जो हैं गिर चुके हैं, जिससे जो है एनडीआरएफ की टीमें इसमें अपना भरसक प्रयास कर रही हैं। तो ये पॉइंट आपके सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
जिससे हम आगे भी इसी प्रकार की नई नई वीडियो आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा सकें। और आगे भी आपको इसी चैनल के माध्यम से नई नई सूचनाएँ जारी की जाएंगी वीडियो के माध्यम से। तो आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।